नमस्कार आप देख रहे हैं काल चक्र मैं हूँ आपके साथ पूजा राठोर श्रत्मा और मेरे साथ हैं प्रश्न कुंडली विशेश्ग्य पंदित सुरेश पंदेची पंदेची आपका बहुत बहुत स्वाज़ जै माविन्य वासने एक मंत्र एक पाठ और एक उपाए दूर करेंगे आपकी तीस परिशानिया देखिए काल चक्र जी हाँ हम सभी की लाइफ में बहुत से उतार चड़ाव और परिशानिया आती हैं जिने हम हस्ते हस्ते पार कर भिलेते हैं लेकिन कुछ परिशानिया और मुश्कुले तो ऐसी होती है कि दूर होने का नाम ही नहीं लेती और इसलिए आज पंडित सुरेश पांडे जी आपको आपकी परिशानी के अनुसार एक मंत एक पार्ट और एक उपाय बताएंगे जो आपकी परिशानियों को हमेशा हमेशा के लिए दूर करतेंगे तो बने रहे है काल चक्र के साथ साथ ही अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप हमें फोन कर सकते हैं हमारा नमबर नोट कीचे और लगतार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश भी हो रहा है 010-665-2411 अब अपनी चर्चा को शिरू करते हुए बात करते हैं उन लोगों की जिनको कोट के मामलों में तारीक पर तारीक मिलती रहती है जो कानूनी मामलों में सालों से परिशान है और जिनकी मैरिट लाइफ डिस्टर्ब चल रही है ऐसे लोगों को किस एक पार्ट का जाप करना चाहिए और कौन सा महा उपाए करना जरूर चाहिए वो चले पंडिजी से जानते हैं पंडिजी कानूनी पच्छों में फसे हुए हैं रहत में मिल पा रही है उनके लिए क्या मंत्र क्या पाठ क्या उपाए देखो पुजा ऐसा है मनुष्य को सुख और दुख यह उसके प्र सब्सक्राइब पुराने जन्मों के जो कर्म होते हैं वह सुख दुख के कारण होते हैं और कभी-कभी तो पिछले सौशो जन्मों के कर्मों का फल आदमी को भूगतना पड़ता है आदमी कहता है कि मैंने अपने इस जीवन में कभी कुछ बूरा नहीं किया, किसी का अहित नहीं किया, कोई गलत काम नहीं किया, जहां तक खोस में होकर कि मैं सोचता हूँ, फिर भी मुझे दूरुदिन का सामना क्यों करना पड़ रहा है। इसके पीछे जो कारण है वो यह है कि आप नहीं जानते कि आपका प्रारव्ध क्या रहा है। और अपने योग को पूरा करके पुनह परमगति को प्राप्त होते है। तो कहने का आसा यह है कि अगर यह मनुष्य सरीर मिला है, तो सुख और दुख एक सिक्के के दो पहलू की तरह जीवन में रहेंगे। लेकिन सनातन धर्म में उन दुखों से बचने के उपाय बताए गए है। जैसे गीता में गीता का जो महात्म है उसमें वेदव्यास लिखते हैं। अगर कोई आदमी नित्य पांच बार नाडी सोधन प्राणायाम करे। नाडी सोधन प्राणायाम क्या है भीया? 20 सेकेंड आप अपनी स्वास को कीचिये, 80 सेकेंड अपनी स्वास को रोकिये और 40 सेकेंड अपनी स्वास को छोडिये और एक मंत्र है अगर इस मंत्र का नव अबिर्ति एक सांस में आप पाठ कर लें तो निश्चित रूप से आपका योग सिद्ध हो जाएगा और आपके पूरुप्रारब्ध नश्ठ हो जाएगे तो कहने का मतलब कि यदि आपको कोई कानूनी मामलों के कारण परेसानी हो रही है बैवाहिक जीवन में एक दूसरे के प्रती विश्वास कम हो रहा है भाई बहन के सुख से बंचित है तो आपको रुद्राष्टक का रोजपाठ करना चाहिए यह रुद्राष्टक राम चेर्ट मानस में लिखा हुआ है तो कहने का मतलब ये आप उत्तर कांड में ये रुद्राष्टक का पाठ है राम चेर्ट मानस में इसका अगर आप रोजपाठ करना शुरू कर दें और आज के जवाने में बैवाहिक जीवन में समरस्ता बनाये रखने के लिए पती-पत्नी के मुबाइल का पासवर्ड एक दूसरे को पता होना चाहिए और कुछ छिपा करके मत रखिये अपने पतनी से या अपने पती से कुछ छिपा करके मत रखिये तब विश्वास में कभी कमी नहीं आएगी और रुद्राष्टक का पाठ करने से भगवान सिव की आराधना करने से किसी भी प्रकार का अगर सामजस्य में कमी हो रही है या कानूनी बिसमता के कारण जीवन में परिसानिया आ रही है तो उन सब चीजों से राहत मिलेगी इसमें कोई दोराय नहीं है जै माविन दिवास में चलिए अब अपने डिसकॉशन को आगे बढ़ाते हैं और बिना गलती के अगर आप भी कानूनी शिकंजे में फस्ते जा रहे हैं सटे और जुए में अपना पैसा बरबाद कर रहे हैं तो किस एक पाठ और उपाय की जरूरत आपको है ताकि आपकी परेशानी हमेशा के लिए दूर हो जाएए तो पंडेजी से ये भी जान लेते हैं पंडेजी अब इसके लिए आप उपाय, पाठ और मंत्र क्या बताएंगे देखिए सबसे पहले तो ये बता दू कि हमें अपने इतिहास से सबक लेना चाहिए धर्मराज युधिष्ठिर जैसा बिद्वान, बुद्धिमान जिसका नाम ही धर्मराज वो एक बार जुवा खेल गए ये कहानी द्वापर युग की है महाभारत काल की सुरुवात महीं से होती है और जुवे में सब कुछ हार गए, पत्नी भी हार गए और उसका परिणाम महाभारत हुआ, कौरों पांडों का युध्ध हुआ शृष्ठि का बहुत बड़ा हिस्सा नश्ट हुआ तो जो गलती हमारे इतिहास में एक बार करके लोग इतना दुख पा चुके हैं वो गलती क्या हमें दुबारा करनी चाहिए क्या हमें सट्टा लगाना चाहिए, जुवा खेलना चाहिए नहीं न, अगर आप जुवा खेलते हैं अगर आप सट्टा लगाते हैं तो आप विश्वास करिए धर्मराज उजिष्ठिर के साथ तो कृष्ण थे वो बच गए लेकिन आप के साथ कौन से क्रिष्ण है कि आपको बचाएंगे इसलिए उपाय तो मेरे बाद में करिएगा पहले अपने आदतों पर, अपने दिमाग पर कंट्रोल तो करिए रातो रात अरपती बनने का सपना तो छोड़िए अपने मेहनत, अपनी मजदूरी पर भरोसा तो करिए और उपाय आप मेरे लाग करिए लेकिन अगर आप किर्केट में सक्ता लगाते रहेंगे जुवा खेलते रहेंगे तो उपाय आप करते रहें पापी व्यक्ति का किया हुआ कोई धार्मिक कारे कभी सफल नहीं होता अगर सफल होता तो रावन का भी यग्य निकुम्भिला पर सफल हो जाता और रावन की जीत हो जाती राम हार जाते इसलिए पाप कर्म करने वालों की कोई पूजा आराधना सिध्ध नहीं होती है इस बात को कान खोल कर सुन लीजिए आचरन सुध रहेगा, विचार सुध रहेगा, कर्म सात्विक होंगे तो पूजा उपासना आपके लिए देशी घी का काम करेगा और यदि आचरन असुध है, कर्म सास्त्र के विपरीत है तो चाहे जितना पूजा उपासना करिये, कोई फल नहीं मिलने वाला है जैसे आप जंगल में रोएं और कोई सुनने वाला नहीं हो उसी तरह से आपकी पूजा बेर्थ जाएगी लेकिन अगर आप बिना किसी गल्ती के कानूनी मामलों में बुरी तरह से फंस चुके हैं सक्टे और जुए के कारण बहुत ज्यादा धनहानी हो गई है संतान के कारण तनाव की इस्थिती हो रही है बुढ़ापे में बहुत अपमान हो रहा है तो स्युपंचाक्षर इस्त्रोत का पाठ करें क्या है स्युपंचाक्षर इस्त्रोत नागेंद्रहाराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय सुधाय दिगंबराय तस्मईनकाराय नमासिवाय तो कहने का मतलब है नमह सिवाय पर पांच इस लोक हैं जो पंचाक्षर कहलाते हैं नित्यकर्म पूजा प्रकास की किताब ले लीजे या इस्त्रोत रतनाकर किताब ले लीजे या इस्त्रोत रतनावली किताब ले लीजे उसमें सीव पंचाक्षे रिस्त्रोत है इसका जो लोग सुवा साम स्रधा पुरुवक पाठ करते हैं उन्हें भगवान सत्बुध्धी देता है और वो सत्मार्ग पर चलते हैं और भगवान सीव की कृपा ऐसे लोगों के उपर बरसती है और आपको अपने पूजा घर में मोरपंख जरूर रखना चाहिए मोरपंख रखने से नेगेटिविटी नहीं होती है पूजा में मन लगता है और आपके मंदिर के पूजा के वातावरण में आपका पूरा ध्यान लगा रहता है और कोई असुद्धी भी नहीं होती है जै माविन दिवाशनी कुंदली में भाग्य भाव का स्वामी आठवे भाव में छटे भाव में या बारवे भाव में उपस्थित होता है या जिन लोगों के भाग्य का स्वामी अस्त होता है या जिन लोगों के भाग्य भाव के स्वामी पर सनी राहु केतु की द्रिष्टी होती है या सनी राहु क बेतु भागेश के सांथ होते हैं, ऐसे लोगों का भागे सचमुच में सांथ नहीं देता है, या जिसके भागेभाव पर पापक ग्रहों की दृष्टी होती है, ऐसे लोगों का भी भागे सांथ नहीं देता है, मेहनत करने के बाद भी ब्योसाय में नुकसान होता है, पैत्र द्वादस नाग इस्त्रोत का एक बार पाठ करें, श्री सुक्तम और कनग धारा इस्त्रोत का पाठ करें, सिव मंदिर में धातू के बने हुए नाग नागिन के जोड़े चढ़ाएं, और सुबह साम 108-108 बार महामृतुन्जय मंत्र का जब करें, और जब भी संभव हो, सिवालय जाकर के सिव जी को जल, दूद, गन्य का रस, बेलपत्र और घी का दिया जलाएं, हो सके तो बर्फी और भांग का प्रसाथ चाहें, यह उपाय अगर आप कांटिन्यू चालिस दिन कर लें, तो आपका मंद से मंद भाग भी भगवान सिव की क्रिपा से चल निकलेगा, क्योंकि सकल अमंगल मेट नहारी, भाविहु मेटि सकहित्र पुरारी, आसुतोस तुम्यवढरदानी, आरत खरहु दीन जन जानी, भगवान सिव के लिए इस संसार में कुछ भी असंभव नहीं है, ब्रह्मा ने आपकी किस्मत में जो कुछ लिखा है, उसको बदलने का अधिकार सिर्फ एक मेव भगवान सिव को है, और बिना किसी संभिधान संसोधन के, बिना किसी दो तिहाई बहुमत के, भगवान सिव अकेले उसे बदल सकते हैं, और किसी भी देवी देवता की हिम्मत नहीं है, कि उसमें कोई हस्तक शेप करे या भगवान सिव से कोई प्रस्न करे. इसलिए कल्यूग में भगवान सिव की आराधना करके असंभव से असंभव कारियों को भी पूरा किया जा सकता है अगर आप सिवालय में जा करके या किसी तिर्थ में या किसी जोतिर लेंग में जा करके साधना करते हैं तो भगवान सिव की सचमुच में बिसाल कृपा मिलती है, इसमें कोई दो राय नहीं है जैमा बिन दिवास में बेवजा आपके करेक्टर पर उंगली उठ रही है, विरोधी हमेशा नुकसान करने की ताक में रहते हैं तो ऐसे में किस एक मंत्र का जाप करें और किस भगवान को क्या भोग लगाएं, चले पंडेजी से जानते हैं, पंडेजी इसके लिए आप बताईए, ये बहुत परिशानिया है और खासकर जो लोग नौकरी कर रहे हैं, उनके लिए इस तरह की दिक्कते काफी आती है, कोई कोई शत्रू आपका कब पैदा हो जाएं नहीं पता चलता है, ये तब होता है पुजा, जब जन्मकुंदली के दसम और एकादस भाव में पापक ग्रफ हो जाते हैं, और वो दसा महादसा अंतर दसा चलती है, तो आदमी के सर पे इतना बड़ा कलंकल याता है, इतनी बड़ी बद्नामी हो जाती है, कि आदमी को समाज के सामने फेस करने में बहुत बड़ी मुश्किल होती है, और गयर तो गयर अपने भी मुझ फेर लेते हैं, अगर आपकी कुंडली में भी दसम और एकादस भाव में पापग रहे, तो आपको साउधार रहना अपने किर्ती के रूप में, क्योंकि आपको कभी भी बहुत बड़ी अपकिर्ती मिल सकती है, कहते हैं न, कि अगर स्वास्थ गया, तो फिर ठीक हो जाएगा, धन गया, तो फिर आ जाएगा, लेकिन अगर चैरित्र गया, तो सब कुछ गया, अगर आपके करेक्टर पर उंगली उठने लगे, ब्रिहस्पति और सुक्र आपके तिर्तिय भाव में बैठे हुए हैं, जिनसे आपका कोई मतलब नहीं, वो भी आपकी सिकायत करने लगें, वो भी आपसे दुस्मनी करने लगें, तो आप समझ जाएगा कुछ इस्टार ज बैठ करके, सिवालय में बैठ करें, सिव मंदिर नहीं, सिवालय, मंदिर तो जिसका छट चिप्टा होता है, वो होता है, सिवालय वो होता है, जिसमें पिरामिड होता है उपर, सिवालय में बैठ कर, महा मृतुन्जय मंतर का दस माला जप आपको करना चाहिए, और ये उप रुद्रसुक्त याद है, अगर आपको रुद्रसुक्त पढ़ना आता है, रुद्रा अश्टा ध्याई के पांचमे अध्याई के सोलह मंत्र रुद्रसुक्त कहलाते हैं, उन सोलह मंत्रों से अगर आप भगवान सिव का अभिशेक कर रहे हैं, या मंदिर में जो पुजारी ह उन्हें रुद्रशुक्त आता होगा, उनसे आगरह करें, कुछ दक्षिना दें, और वो रुद्रशुक्त बोलें, और आप पंचामिर्थ से शिवलिंग का अभिसेक करें, तो निश्चित रूप से ये उपाय चालिस दिद करने के बाद, आपको बदनामी से भी मुक्ती मिल मिलेगी, और आपको परिसानी से भी मुक्ती मिलेगी, खीर का सुन्दर प्रसाद बना करके, सिवाले में अर्पित करना चाहिए, और उसका प्रसाद बांटना चाहिए, जय माविन दिवासनी, और हमारे साथ इस बीच एक कॉलर जुड़ गए है, जालंधर से रेनु है, रेनु जी पूछिए सवाल, पंदर जी पर नाम, हां सदा सुखी रहे, जोर से बोलिये रेनु जी, हां जी, पंदर जी, मेरा देश ओफ वर्थ है, आथ सुबर उन्मी सो ट्रेंट, सुबह साड़े शे वजे मंगलवाद, और मैं ये जानना चाहती हूं कि प्रॉपर्टी का हमारा मेरी साथ के साथ जगड़ा चल रहा है, नहीं सुनाई देरा है, आप क्या कह रहे हैं? पंदमगत जी, हमारा हाई कोर्ट में केस चल रहा है, निन्दर को, और मेरी साथ के साथ इसके बारे में बसुत है, प्रॉपर्टी का प्रापर्टी का केस आपका चल रहा है, आपके दसंभाव का स्वामी चंद्रमा नीच रासी में है, आपको हाई कोर्ट के केस में सफलता नहीं मिलेगी, और प्रयास करिए, और मेहनत करिए, केस आपका कमजोर है, चंद्रमा जब नीच रासी में हो, तो प्रस्ण का उत्तर ज मिलने के संभावना बढ़ेगी। अमुमन हम सभी अपने जिन्दगी में किसी ना किसी बात को लेकर परिशान रहते हैं कभी नौकरी की टेंशन, कभी कारुबार की, कभी सेखत की, कभी परिवार की और इसलिए आज पंडे सुरेश पंडे जी आपको आपकी परिशानी के अनुसार एक मंत्र, एक पाठ और एक उपाय बता रहे हैं, जो आपकी इन सभी परिशानियों को हमेशा के लिए दूर कर देंगे और आपकी किस्मत सवार देंगे अपनी इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं कि कैसे एक मंत्र के जाप से और एक दान से आपकी बिगड़ रही सिहत ठीक हो सकती है चले पंडे जी से जानते हैं, पंडे जी आज कल तो निरोगी काया मिलना बहुत मुश्किल है हर कोई किसी ना किसी, कोई छोटी बिमारी, कोई बड़ी बिमारी जूच रहा है उनके लिए क्या महा मंत्र, क्या उपाए देखो ऐसा है पुजा, उपाय तो मैं बताऊंगा ही, लेकिन एक बात बहुत जरूरी है बताना जरूरी यह है कि अगर आप अपने स्वास्थ को ज्यादा नहीं दो घटी, और तालिस मिनट का समय दें तो सायद ही आप रोगी होंगे अगर अगर तालिस मिनट तक आप योग प्राणायाम नित्य करें और सारीरिक स्रम करें और समय से उठें, समय से सोएं, अपनी दिन चर्या को संतुलित रखें तो संभवता आप बीमार नहीं होंगे और अगर एक बार बीमारी भी है तो उससे भी आपको निजात मिलेगी और यदि आप सिर्फ हर समय माया मुह के चक्कर में पढ़ करके एक-एक मिनिट तनाव में रह करके और कवडी-कवडी माया जोडने के चकर में पढ़े हुए हैं और तनाव ले रहे हैं तो बीमारियां तो होंगी जब तीन घंटे में जलना है पक्की बात है कि तीन घंटे में जलना है अंतिम में तीन घंटे में जलना है, तो पूरे जिंदगी क्यों जल रहे हो? तो जिंदगी यतने समय की मिली है, खुस रहो ना, दुख सुक तो एक सित्के के दो पहलू है, आते रहेंगे, जाते रहेंगे, प्रभु स्री राम इस धर्ती पर आए, तो क्या उनको विसम स्री कृष्ण मानुवावतार में आये, तो क्या उन्हें उल्जनों से दो चार नहीं होना पड़ा? तो जो भगवान भी इस मृत्तु लोक में आकर के और संघर्ष करते हैं, तो हम मनुसिक की क्या उपात हैं? हम क्यों भी चलित होते हैं? हमें खुस रहना चाहिए, परसन रहना चाहिए, योग प्राणायाम करना चाहिए, साधिदिक स्रम करना चाहिए, आलत से बिलकुल नहीं करना चाहिए, और स्वास्त पर अपने ध्यान देना चाहिए, और इसके साथ साथ सरीर के लिए योग प्राणायाम है, लेकिन मन को ठीक करने के लिए मंत्र जप बहु जरूरी है, अगर आपके भी सहत में गिरावटा रही है, या आपको भविश से कुले करके हर समय चिंता रहती है, आपके चेहरे पर हर समय हवाईयां उरती रहती है, आपका चेहरा देख करके लोग कह देते हैं, आज आप बहुत टेंसन में हैं, क्या बात है? अगर ऐसा हैं हैं, तो आप आईने में अपना चेहरा देखिए, कहीं न कहीं से नेगेटिव वाइपस आपके चेहरे से निकल रही है, इसको आपको ठीक करना पड़ेगा, या आप नसे की लग्ष से परिसान है, और आप चाहते हैं छोड़ना, लेकिन आपका संकल्प दस मिनट के बा दोस्त और रिष्तेदार अब धोखा दे रहे हैं, कोई आप से बात करने के लिए राजी नहीं है, तो भईया, ऐसे में भगवान सिव की ही एक मात्र सरण है, जहां आपको राहत मिल सकती है, आपको नित्य प्रातह का अलस्नान करके सूरी को अर्ष देने के बाद नंगे प पहन कर जाना चाहिए, एक उनियासन सफेद रंग का लेकर जाना चाहिए, सिवालय जाते समय, एक प्लास्टिक या फिर दोल्ची में गंगा जल, सहद, दूद, चीनी का रस या गन्य का रस, बेल पत्र, ये सब सामगरी घर से लेकर जाना चाहिए, और सिवलिंग का 24 मिनिट तक उत्तर मुह करके जब करना चाहिए, ये उपाय तो कम से कम 125 दिन करना चाहिए, अगर आप 125 दिन नहीं कर सकते हैं, तो कम से कम 40 दिन तो जरूर करना चाहिए, 40 दिन में आपके परेसानियों का निराकरन आपको मिल जाएगा, लेकिन सिवालय में जाईएगा, जहां मध्य में सिवलिंग अस्थापित होता है, बाहर नंदी होते हैं, और कुछ रोज द्रब्य दक्षिना वहां सिवलिंग पर जरूर चढ़ाईएगा, और 72 बुधवार काले कपड़े में उरद या मूंग बांध करके किसी जरूरतमंद को दान करियेगा, इससे भी आपकी परेसानिया कम होगी, जैमाबिन दिवासनी. चलिए अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, बेवजा के खर्चों पर लगाम लगाने के लिए, किस एक पार्ट का आप जाब कर सकते हैं और कौन सा उपाय, आपकी इसमें मदद कर सकता है, चलिए पढ़ने जी बेवजा बढ़ते खर्चे, इनको रोकने के लिए क्या किया पैसे हो, तो वो घूम घूम कर आवस्यक अनावस्यक चीजें खरीदते रहेंगे, चाहे उसका उपयोग हो या नहो, लियाकर के घर में ठूशते रहेंगे, और जब पैसा खतम हो जाएगा, तो पैसे की कमी का रोना रोएंगे तो अनावस्यक खर्चों के कारण अगर आप भी परिसान हो रहे हैं, तो पहली बात तो आप सोचिए, कि आप के लिए क्या आवस्यक है, क्या अनावस्यक है, आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कहां खर्च करना चाहिए, कहां खर्च नहीं करना चाहिए, इसलिए पूर्सों को चाहिए कि वो अपनी कमाई का संपूर्ण हिस्सा अपनी धर्म पत्नी को समर्पित कर दें और वो ग्रिहलक्षमी घर का बजट बना करके और काम करे अगर आपकी पत्नी नहीं है तो मां को ये पैसा दे देना चाहिए और अपने पाकेट खर्च के लिए भी मां से पैसा लेना चाहिए उससे आपका एक रुपए कहीं दुर्वशन में खर्च नहीं होगा पैसे की गर्मी बहुत बड़ी गर्मी होती है आप पैसा बैंक में जमा किये रहते हैं वो पैसा आपके पास भी नहीं रहता है, बैंक में होता है, लेकिन अगर ज्यादा पैसा आपके बैंक में है, वो आपसे कोई बात चीत करें 10-20 मिनट तक, तो उस पैसे की गर्मी आपके आवाज से निकलती है, आपके बाड़ी में उसका अहंकार जलगता है, पैसा बैंक में है, लेकिन उसकी हीत यहां तक आ रही है, आप तक आ रही है, आप पैसा रख करके पैसे को भूल नहीं सकते, तो पैसे की गर्मी बखुत बड़ी गर्मी होती है, तो आपको चाहिए कि आप रूद्रेश्तरोत का पाठ करें, और धनवान और निर्धन दोनों अवस्था में आप सहज और सरल रहें, ऐसा नहीं कि थोड़ा सा पैसा आगया तो आप पागल हो गए, थोड़ी सी गरीबी आगई तो आप फैल गए, एक साल तक हर रोज आपको बरगत के पेंड की परिक्रमा करनी चाहिए, बरगत के पेंड की जड में आपको जल और दूद चढ़ाना और जो मिट्टी गीली हो जाया उसी से अपने माथे पर तिलग करना चाहिए, कुत्ते और कव्य को और गाय को तेल लगी रोटी खिलाना चाहिए, ये उपाय 43 दिनों तक करने पर पितर भी संतुष्ट होते हैं, ग्रहिस्थिती भी ठीक होती है और परिवार का वाता वरण भी ठीक होता है, जै मावी निवासनी पूजाग, मैं तो जोंत्सी हूँ, और किसी बात को मैं जोंतिस के ही नजरिये से देखने का प्रयास करता हूँ, किसी भी ब्यक्ती की जर्म कुंडली में आजजीविक्या भाव का स्वामी और पराक्रम भाव का स्वामी हो, अगर नीचरासी में हो, अस्त हो, छटे स्थान में हो, पाक पीडित हो, तो ऐसा ब्यक्ति चाहे भागीरत प्रयास कर ले, लेकिन वो अपनी आजजीविक्या से, अपने नवकरी से, अपने कारोबार से, कभी संतुष्ट नहीं हो पाता है, अवना संतुष्टी लायक वो काम हो पाता है, इसका कारण है, उसके आज और वो किस चीज के योग्य है, इसका निर्धारन ही नहीं कर पाता, उसकी योग्यता क्या है, किस काम को करके वो सफल हो सकता है, वो यही डिसिजन नहीं ले पाता, तो कहने का आसर यह है, कि ग्रहों को भी देखना चाहिए, यदि आपकी जन्मकुंदली का दसमेस और त्रतियेस पापपीडित है, निर्वल है, तो उसे ठीक करने का प्रयास करना चाहिए, तब नौकरी में भी सफलता मिलेगी, ब्योसाय में भी सफलता मिलेगी, अगर पीता के सुक से बंचित है, दसंभाव का स्वामी, राहु सनी से यूत है, या द्रिष्ट है, भागे सांथ नहीं दे रहा है, तो आपको महा कालिस त्रोत का पाठ करना चाहिए, और हर दिन सूर्य को अर्ग जरूर देना चाहिए, और सूर्य को अर्ग देकर कम से कम एक सव पाठ बार, अगर नहीं कर सकते हैं, तो कम सकम 24 बार गायत्री मंत्र जरूर बोलना चाहिए, सूर्य को उपासना करने से, अगर पिता की सेहत खराब भी है, तो पिता की सेहत ठीक हो जाती है, अगर सूर्य आपका नीच रासी में, नीच नवान सक में है, और आप अपने पि खोना है, चंद्रमा की संतुष्टी ही माता को खुस करना ही चंद्रमा की संतुष्टी है, पत्नी को प्रसन रखना सुक्र की संतुष्टी है, भाई बेहनों को संतुष्ट रखना मंगल की संतुष्टी है, मित्रों को खुस रखना बुद्ध की संतुष्टी है, गुरू को अगर पती-पतनी के रिष्टे में हमेशा प्यार की मिठास बनी रहे बिजनस में ज्यादा मुनाफा हो इसके लिए कौन सा मंत्र का जाप करना चाहिए किस एक चीज का दान करना चाहिए, पंडिजी से जान लेते हैं, पंडिजी कैसे दामपत्य जीवन सुख मही रहे, कारोबार में तरक्की मिले, क्या करें? देखो कहते हैं कि पत्नी जो है, ये पूरुजन्म के प्रारब्ध के अनुसार प्राप्त होती है, बाणी रसवती अस्य भार्या पुत्रवती सती लक्ष्मी डानवती अस्य सफलम तस्य जीवनम जिसके बाणी में मिठास हो, बाणी रसवती अस्य भार्या पुत्रवती सती और जिसकी पत्नी बेटों वाली हो और सती और पतिब्रता हो बाडीर सवतिय से भारया पुत्रवती सती लक्षमी दानवतिय से लक्षमी इतनी हो कि उसका दान किया जा सके सफलम तस से जीवनम उसी का जीवन इस दुनिया में सफल और अगर आपके जीवन में बैवाहिक जीवन में तनाव है कारोबार में बदलाव करने के बाद भी सफलता नहीं मिल रही है तो सिव मंदिर में बैट कर भाया कम से कम 24 मिनिट तक ओम नमा सिवाय का जब करिए अपने त्रिकुटी पर जो है भगवान सिव का करपूर वर्ड में एकदम गौर वर्ड में ध्यान करिए इक ग्यारह नारियल मंदिर में दान करिए अपने सिर्हाने इक ग्यारह मोर पंख बांध करके रख दीजिए और उसी बेडरूम में रोज सोते समय एक घी का दिया जलाकर गाय के घी का दिया जलाकर तब सोने जाईए दिया आईसी जगह पर जलाई है ताकि उससे कोई चीज जलने का भय ना रहे और दिया अगर इसान कोण में जलाया जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा जये माबिन दिवासने चलिए आगे चर्चा को बढ़ाते हैं तो प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी में प्रॉफिट हो पढ़ाई में सफलता पानी के लिए किस जगह किस चीज का पार करें और किस एक चीज का दान करें पंडी जी से जानते हैं पंडी बताईए देखो प्रॉपर्टी बहुत बड़ी चीज है लोग पूरे पूरे जिंदगी नौकरी करते रह जाते हैं, ब्योसाय करते रह जाते हैं, लेकिन घर हो नहीं पाता है, होता है तो बिक जाता है, किराय पर रहने के लिए मजबूर रहते हैं, दो-दो साल पे घर बदलना पड़ता है, ये बड़ी पीडा राय की स्थिती होती ह मैं तो यह कहूँगा कि अगर आपके घर का सपना हर कोशिस करने के बाद पूरा नहीं हो पा रहा है तो उपाय तो मैं बताऊंगा ही लेकिन एक ऐसा उपाय बताऊं कि जो ब्रह्मास्त्र हो जाए तो आप बिंदिवासनी जरूर जाईए और बिंदिवासनी जाईएगा माबिंदिवासनी का दर्सन करने के बाद काली खोह में महाकाली का मंदिर है वहाँ जाईएगा और वहाँ काली जी का दर्सन करने के बाद रूपवे पिचड़ करके उपर जाईएगा पहाड़ पर वहां आप देखेंगे ना हज्जारों घर पत्थर के बने हुए हैं, वहां गिरे हुए जो पत्थर हैं पहाड पर, उन पत्थरों को उठा कर आप भी एक घर बनाईएगा, और अगर ये उपाय आपने दो तीन बार कर दिया, तो आप भी स्वास करिये, चौबीस महीने के अं पाथ आपको दस बार करना चाहिए, और साबूत मसूर का दान आपको किसी हनमान मंदिर में करना चाहिए, जैमा बिन दिवासनी. आजकर हर इंसान कहीं ना कहीं पढ़ाई से, मकान से, गाड़ी या बाकी चीजों के लिए कर्ज लेता रहता है, लेकिन इसे चुकता करने में बहुत से परिशानियां सामने आती है, अब ऐसे में किस मंतुर का जाप करना चाहिए, कौन सा उपाय करना चाहिए, चलिए स्टेटस सिंबल है, बड़े रोप से लोग कहते हैं, मैं एक फोन कर दूं तो मेरे पास करोन रुकया जाएंगे, और मेरे पिता जी कहा करते थे, गए पूत जब मांगे पाए, वो आजमी सबसे अभागा होता है, जिसको आसानी से कर्ज मिल जाए, वो आजमी सबसे बदनस कर्ज अगर आसानी से नहीं मिलेगा, तो आप स्वावलंबी होकर के अपनी समस्याओं का समाधान करेंगे, और अगर कर्ज आसानी से मिल रहा है, तो आप चारवाक के दर्सन पर जियेंगे, यावत जीवेत, सुखम जीवेत, रिनम कृत्वा, घृतम पिवेत, जब तक जी कर्ज लेकर घी पिओ, तो अगर आपके भी बच्चे रोक से परिसान है, और कर्ज के लेंदेन में नुकसान हो रहा है, तो भाईया, आपको रिनमोचन मंगल इस्त्रोत का पाठ करना चाहिए, अगर लाख दो लाख कर जा है, तो रिनमोचन मंगल इस्त्रोत का साथ बार मिल जाएगी, लेकिन अगर बहुत बड़ा करजा है, तब तो आपको गजेंद्र मोच्च का पाठ रोते हुए करना चाहिए, इतना ज्यादा आपके मन में भाव आए कि आपके आँखों से आंसु निकले, और राम दर्वार के सामने गजेंद्र मोच्च का पाठ करिए, र घर के मुख्यद्वार पर चांदी का स्वास्तिक दोनों दर्वाजों पर जरूर लगाईए, उस पर सिंदूर और चमेली के तेल का टीका भी लगाईए, निश्चित रूप से यह सब उपाय आपको कर्जमुक्त होने में सहायता प्रदान करेंगे, जै माविन दिवासनी. तो कुंडली में खराब शनी की वज़ा से अगर आपका पैसा भी दवाईयों पर खर्च हो रहा है, जिंदगी के हर मोड पर संखर्च करना पड़ रहा है, तो किस चीज का पाट करें और कौन सा उपाय करें, चले पंडिशी से जानते हैं, पंडिशी बताईए, इन लोगो कोई सरीर होगा, जिसमें कोई रोग ना, और रोग तो छिप कर बैठे रहते हैं, जो सरीर कमजोर होता है, तो वो आक्रमण करके बाहर निकलाते हैं, अगर आपकी जन्म कुंडली में सनी बक्री है, बक्री का मतलब कि उसकी गती पीछे की तरफ जा रही है, और वो खास करक आपके भागे भाव में बैठा हुआ है, या वो ब्याए भाव में बैठ करके आपके रोग भाव को देख रहा है, या आपके सब्तम भाव में बैठा हुआ है, तो निश्चित रूप से अगर वो अस्त है या सुक्रस्त है, तो बीमारी के कारण धन्हानी होगी, अगर आपके बारहमें भाव में सनी, राहू, मंगल की इस्थिती होगी, तो ऐसे लोगों को मुकदमे पर, बिमारी पर, कर्ज चुकाने पर, ब्याज देने पर, धन का सत्या नास होगा. और अगर जीवन में हमेशा संघर्ष बना रहता है, तो आपको सिवालय में जा करके भगवान सिव की बिध्यवत पूजा अराधना करनी चाहिए, सिव महिम निश्त्रोत का पाठ करना चाहिए, लाल चंदन में भांग पीश कर, केसर लाकर महादेव का तिलक करना चाहिए, केवल लाल चंदन और केसर भी घिस करके अगर महादेव को त्रिपुंड लगाएं, तो नियसंदेह इससे आपकी महनो कामना पूरी होगी, जैमाविन दिवास में. तो उमीद करते हैं आपको आज का हमारा ये विशे बेहत पसंद आया होगा, पंडिजी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, इतने खास महा मंत्र महा उपाएं, दर्शकों को बताने के लिए, तो चलिए कल फिर एक नए विशे और आपकी परिशानियों को दूर करने के ठीर उपाएं लेकर आएंगे हम पंडित सुरेश माने जी के साथ, तब तक के लिए काल चकर की पूरी टीम को इजास दीजे